ओम गंगरपतै नम आई ये सुनते हैं सकट्चोथ के दिल संतान प्राप्ती के लिए सकट्चोथ की यह कथा इस बार सकट्चोथ का ब्रद 10 जन्वरी 2023 को रखा जा रहा है इस दिन भगवान गडिश का बिधी बिधान के साथ पूजन किया जाता है साथ ही ब्रत उपवाश की भी परंपरा है इस दिन महिलाएं अपने बच्चों की लंबी आयू और अच्छी स्वास्त के लिए ब्रत वह पूजा करती हैं इसकी अलामा सकट चोट का ब्रत करने से निसंतान दमपतियों को संतान सुख का आशिरबाद प्राप्थ होता है सकट चोट को कई चगहों को संकष्टी चतूर्थी वक्त्रकुंडी चतूर्थी तिलकुता चोट की नाम से भी जाना जाता है सास्त्रों के अंसार इस दिन ब्रत कथा सुनने के बाद ही ब्रत को पूर माना जाता है और इसका तभी लाब भी प्राप्त होता है आई यी सुनते हैं सकचव ब्रत कथा एक नगर में शाहुकार और उसकी पत्नी रहते थे दोनों का धर्म, दान वपुंड्य में कोई विश्वास नहीं था उनकी कोई अउलाद भी नहीं थी एक दिन साहुकार ने अपने परोशन के घर गए उस दिन सकचव का दिन था और परोशन सकचव की पूजा कर रहे थी शाहुकार ने परोशन से पूछा यह तुम क्या कर रही हो तब परोशन ने कहा आज सकचव का ब्रत है इसलिए मैं पूजा कर रही हूँ शाहुकार्नी ने परोशन से पूछा इस ब्रत को करने से क्या फल प्राप्त होता है परोशन ने कहा इसे करने से धन धान्य शुहाग और पुत्र सब कुछ मिलता है इसके बाद साहुकार्नी बोली अगर मेरा बच्चा हो गया तो मैं सवासेर तिलकुट करूंगी और चौथ का ब्रत रखूंगी इसके बाद भगवान गरीश ने शाहुकार्नी की प्रार्थना कबूल कर ली और वो गर्वती हो गई गर्वती होने के बाद साहुकार्नी ने कहा कि अगर मेरा लड़का हो जाए तो मैं धाई सेर तिलकुट करूंगी कुछ दिन बाद उसके लड़का हो गया इसके बाद साहुकार ने बोली भगवान मेरे बेटे का विबा हो जाए तो सवा पाथ सेर का तिलकुट करूंगी भगवान गरेश ने उसकी ए फर्याद भी सुन ली और लड़के का विबाद तै हो गया सब कुछ होने के बाद भी शाहुकार ने तिलकुटार नहीं किया इसके कारण सकट देवता क्रोधित हो गए उन्होंने जब साहुकार ने क्या बेटा फेरे ले रहा था तो उन्होंने उसे फेरों के बीच से उठा कर पीपल के पेर पर बैठा दिया इसके बाद सब लोग बर को ढूढने लगे जब बर नहीं मिला तो लोग निराशो कर अपने घर को लोट गए जिस लड़की से साहुकार ने के लड़के का बिबा होने वाला था एक दिन ओ अपनी सहेलियों के साथ गरग और पूजन करने के लिए जंगल में दूब लेने गए तभी उसे पीपल के पेर से एक आवाज आई ओ मेरी अर्ध ब्याही ये सुनकर लड़की घबडा गए और अपने घर पहुची लड़की की माने उससे वजह पूची तो उसन उने सारी बात बताई तब लड़की की माँ पीपल के पेर के पास गए और जाकर देखा तो पता चला की पेर पर बैठा सकतो उसका जमाई है लड़की की माँ ने जमाई से कहा की यहां क्यूँ बैठे हो मेरी बीटी तो अर्ध व्याही कर दी अब क्या चाहते हो इस पर साहुकार्नी का बेटा बोला की मेरी माने चौध का तिलकुट बोला था लेकिन अभी तक नहीं किया सकट देवता नाराज है और उन्होंने मुझे यहां पर बैठा दिया है ये बात सुनकर लड़की की मा शाहुकार्नी के घर गए और उससे पूछा की तुमने सकट चौध के लिए कुछ बोला था साहुकार्नी बोली हाँ मैंने तिलकुट बोला था उसके बाद साहुकार्नी ने फिर कहा ही सकट चौध महाराज अगर मेरा बेटा घर वापस आ जाए तो मैं धाई मन का तिलकुट करूंगी इस पर ग एक मौका दिया और उसके बेटे को वापस भेद दिया इसके बाद साहुकार्नी के बेटे का धूमधाम से विवा हुआ साहुकार्नी के बेटे और बहु घर वापस आ गए तब साहुकार्नी ने धाई मन तिलकुट किया और बोली ही सकट देवता आपकी कृपा से मेरे बЕटे पर आया संकर दूर हो गया और मेरा बेटा बहु शक उसल घर पर आ गय है मैं आपकी महिमा समझ चुकी हूँ अब मैं हमेजा तिलकुट करके आपका सकट चौद का ब्रत करूँगी इसके बार सारे नगरवाशियों ने तिलकुट के साथ सकट ब्रत करना प्रारम्व किया सकट चोथ के दिन दिन भर ने जला ब्रत रखने की परंपरा है पूजन में शुबह ब्रती मात आएं प्रथम देव गरपती का पूजन और ध्यान जब करना चाहिए पीला वस्त्र पहने और पीला ही आसन बिछाएं गरपती के साथ देवी गौरी का भी पूजन करें घी के दीपक जलाएं और काले तिलका लड़ू, सकरकन, गूर घी के साथ ग्यारह या इक्किस दुरवा भी अरपित करें संध्याकाल में प्रथम देव गरपती की पूजा करें और चंद्रूदय के बाद उन्हें अर्ग देकर ब्रत पूर किया जाता है साथी इस दिर तिलकुत का बकरा बनाकर उसकी बली भी दी जाती है यह ब्रत किवल संतान के लिए है असकन पुरार के अमसार यह ब्रत संतान के कल्यार के लिए रखा जाता है इस दिर मुख्य रूप से घरपती बंदना गजानन भूत गडारी से वितम की जाती है कुछ महिलाएं चावल और गुड का बकरा बनाकर भी उसकी बली देती है पूरे दिल निर्जला ब्रत रखती है और आक्री में चंद्रमा को अर्ख देकर ब्रत का पारन करती है